Mapping mapping similar है हैश टेबल या डिक्शनरी के जो डिफरेंट programming लैंग्वेजेस में यूज़ होती हैं, जैसे जावा या सी शार्प या और लैंग्वेजेस हैं जिनमें की वैल्यू पेयर के लिए हैश टेबल या डिक्शनरी यूज़ किया जाता है। solidity में की वैल्यू पेयर के लिए हमारे पास जो डेटा टाइप मौजूद है उसका नाम है मैपिंग। आप की वैल्यू पेयर स्टोर कर सकते हैं और की के थ्रू उसको एक्सेस कर सकते हैं। ये डेटा टाइप solidity में most used complex data type है, क्योंकि इसको आप की वैल्यू पेयर के लिए स्टोर करेंगे और डेटा की एक्सेसिबिलिटी एरे के मुकाबले में आसान होगी क्योंकि आप कीज़ के थ्रू एक्सेस करते हैं। डिक्लेयर करने का तरीक़ेकार इसका सिंपल है, आप मैपिंग राउंड ब्रैकेट में की इक्वल्स ग्रेटर देन का साइन और वैल्यू। तो मैपिंग बनाने के लिए अगर आप मैपिंग के डेटा टाइप बनाने जा रहे हैं तो आप लिखेंगे मैपिंग राउंड ब्रैकेट की में क्या वैल्यू रखनी है और वैल्यू में क्या डेटा टाइप रखनी है, की की डेटा टाइप और वैल्यू के डेटा टाइप जो रखनी है आप वो बताएंगे और अपने वेरिएबल का नाम दे देंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, इस एग्जांपल में हमने एक मैपिंग बनाई है, उसमें इंट इक्वल्स ग्रेटर का साइन और स्ट्रिंग। तो की में स्ट्रिंग है, की में इंट है, वैल्यू में स्ट्रिंग है और आपके वेरिएबल का नाम m1 है। ये आपने एक मैपिंग बना दी है। मैपिंग में आप डिफरेंट बहुत सारी डिफरेंट डेटा टाइप्स को भी यूज़ कर सकते हैं। की में आप you int रख दें, स्ट्रिंग रख दें, या फिर की में आप बुलियन रख दें, वैल्यू में आप स्ट्रिंग रख दें। जो भी आप डेटा टाइप रखना चाहते हैं की वैल्यू पेयर बनाने के लिए आप मैपिंग में रख सकते हैं। आप इनम और स्ट्रक्ट को भी मैपिंग में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एज अ वैल्यू। की के तौर पे इनम और स्ट्रक्ट यूज़ नहीं हो सकता मैपिंग में। आप मैपिंग बनाएंगे, उसमें आपने की में रखा इंट, वैल्यू में इनम रख दें, की में रखा स्ट्रिंग, वैल्यू में स्ट्रक्ट रख दें, लेकिन की में इनम या स्ट्रिंग यूज़ नहीं हो सकती। आप जो भी डेटा टाइप रखना चाहें मैपिंग में रख सकते हैं, जो बिल्ट इन डेटा टाइप्स हैं वो आप उसकी की वैल्यू पेयर के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एग्जांपल देखें, इसमें हमने मल्टीपल मैपिंग की डेफिनेशन बनाई है, जिसमें आप देख सकते हैं एक मैपिंग है जिसमें की में you int है, वैल्यू में एड्रेस है, फिर की में एड्रेस है, वैल्यू में इंट है, की में स्ट्रिंग है, वैल्यू में बुलियन है, की में स्ट्रिंग है, वैल्यू में जेंडर। ये इनम है। अजम्पशन ये है कि एक इन्यूमरेशन बनी हुई है, आपने बनाई है, उसमें जो प्रॉपर्टीज़ हैं तो हमने बता दिया कि यहाँ पे हर मैपिंग के हर इंडेक्स पे की में स्ट्रिंग आएगा और वैल्यू में इनम डेटा टाइप आएगी। इसी तरीके से एक और है, की में स्ट्रिंग है और वैल्यू में स्टूडेंट, एक कॉम्प्लेक्स डेटा टाइप स्ट्रक्ट है। अजम्पशन ये है कि स्ट्रक्ट बना हुआ है और वो यहाँ पे पास हो रहा है। तो आप इस तरीके से जो भी डेटा टाइप्स यूज़ करना चाहें मैपिंग में की वैल्यू पेयर के तौर पे यूज़ कर सकते हैं और फिर आप उसमें इंफॉर्मेशन स्टोर करके उसको एक्सेस कर सकते हैं।